नमस्कार, Puspa's Kitchen में आप सबका स्वागत है। आज मैं आप लोगों के लिए लाई हूँ Lychee का Cake का रेसिपी। देखिए कितना सॉफ्ट और पंजी बना है Cake, एकदम चट जल्दी बन जाता है। एक बड़ा बाटी लूंगी, उसमें मैं हाफ कप दही दूंगी। यहाँ घर का बिठाया हुआ खट्टा दही है, दही एक सौ पच्चीस ग्राम है। इसमें मैं हाफ कप लीचू का जूस दूंगी, हाफ कप रिफाइन ऑयल दूंगी, इसमें शुगर दूंगी एक सौ पच्चीस ग्राम। शुगर को मिक्सी के जार में पीस लेना है, शुगर पाउडर ही यूज करना है इसमें। सब सामग्री को अच्छे से मिक्स कर लूंगी। देखिए मिक्स हो गया है। अब मैं इसमें एक चुटकी नमक दे दूं, नमक को भी मिक्स कर लूंगी। यहाँ एक सौ सत्तर ग्राम सूजी है, सूजी को मैं पीस ली हूँ मिक्सी के जार में। देखिए एकदम फाइन होना चाहिए। अब मैं सूजी को थोड़ा थोड़ा देते हुए मिक्स कर लूंगी। अच्छे से मिक्स कर लेना है। देखिए मिक्स हो गया है। अब मैं यहाँ tutti frutti यूज कर रही हूँ Cake के लिए। इसमें मैं एक चम्मच मैदा दे दूंगी। मैदा देके अच्छे से मिक्स कर लूंगी, क्योंकि मैदा नहीं देने से एक जगह जाके tutti frutti जम जाता है। इसीलिए मैदा में मिक्स कर लेने से ये एक जगह नहीं जमेगा, चारों तरफ tutti frutti रहेगा। अब मैं इसको अच्छे से मिक्स कर लूंगी। मिक्स करके ये मिश्रण को ढक के दस मिनट के लिए सूजी को फूलने के लिए रखूंगी। मैं एक भगोने में Cake बनाऊंगी, उसमें मैं नमक दे दूंगी पाँच सौ ग्राम। ये नमक पहले भी Cake बनाने के लिए मैं यूज करी हूँ। देखिए देखिए गैस को ऑन करके मीडियम गैस में को गर्म होने के लिए रख दूंगी। ढक्कन बंद कर दूंगी, दस मिनट गर्म हो जाए। देखिए ये बाटी में मैं Cake बैठाऊंगी। इसमें मैं रिफाइन ऑयल को अच्छे से चारों तरफ से लगा लूंगी, में आसानी रहता है Cake उठने में। अब मैं एक तो बटर पेपर दे दूंगी। आपके पास बटर पेपर ना रहे तो आप मैदा भी इसमें फैला के एक्स्ट्रा मैदा अलग कर दीजिए, हो जाएगा। ऐसे देखिए ऊपर से भी ऑयल लगा दूंगी। देखिए दस मिनट हो गया है, यहाँ सूजी फूल गया है। देखिए अब मैं इसमें एक चम्मच बेकिंग पाउडर दूंगी और हाफ चम्मच बेकिंग सोडा और एक चम्मच ऊपर से दूध दे दूंगी। देखिए इसको अच्छे से मिक्स कर लूंगी।
देखिए मिक्स हो गया है। अब मैं इसमें हाफ चम्मच वेनिला एसेंस दे, दे दूंगी। देखिए इसको भी मिक्स कर लूंगी, अच्छे से मिक्स कर लेना है। देखिए मिक्स हो गया है। अब मैं इस बाटी में बैटर को दे दूंगी। देखिए बाटी को जरा सी टैप कर दूंगी, ऊपर से एक चम्मच के करीब tutti frutti दे दूंगी, दिखने में अच्छा लगेगा। देखिए भगोने गरम हो गया है। अब इसमें मैं एक स्टैंड रख दूंगी। मेरे पास ये स्टैंड है, इसको ही मैं रखूंगी। अभी बीचों बीच रख देना है, सावधानी से रखना है, नहीं तो हाथ जल जाएगा। आपके पास ये ना हो तो ये होने ये स्टैंड होने से भी काम चल जाएगा। नहीं रहे तो आप कोई भी प्लेट को उल्टा करके रख दीजिए, इससे भी काम चल जाएगा। अब मैं बाटी को सावधानी से बीचों बीच में रख दूंगी। देखिए ऐसे बीचों बीच रख देना है। रख के इसको ढक देना है। ढक के मीडियम गैस में पैंतीस से चालीस मिनट तक पकाना है। देखिए जो ढक्कन का होल है इसको बंद कर देना है, इससे हवा बाहर नहीं निकलेगा। देखिए ऐसे बंद कर देना है। चालीस मिनट हुआ है, अब चेक कर लूंगी ये Cake पूरा पका कि नहीं। देखिए एकदम टूथपीस क्लीन निकल निकल रहा है, तो इसीलिए Cake पूरा पक गया है। अब मैं गैस को ऑफ कर दूंगी। करके Cake का बाटी बाहर निकाल के इसको ठंडा करने के लिए रख दूंगी। ये ठंडा हो जाए फिर आपको काट के दिखा रही हूँ। देखिए Cake ठंडा हो गया है। अब मैं चाकू के मदद से इसका साइड छुड़ा लूंगी। छुड़ा के अब इसके ऊपर से एक थाली रख दूंगी। थाली रख के इसको उलट दूंगी। देखिए अब मैं जरा सी थपथपा दूंगी, आसानी से Cake निकल आया है। देखिए अब मैं इसके ऊपर जो बटर पेपर रखी थी उसको निकाल दूंगी। देखिए कितना अच्छा Cake बनके तैयार हुआ है। मैं इसको Cake को उलट दूंगी। देखिए कितना सॉफ्ट और अच्छा Cake बना है, टेस्टी बना है। आप लोग भी बनाइए, बनाकर खाइए और आप लोगों का अनुभव Puspa's Kitchen में शेयर कीजिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूले। मेरी वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।